Friends, myself Dr. Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि ट्रिकी वोकैब का आज डे फोर है और मैं आपको डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट वर्ड को बहुत ही आसान तरीके से निकालना सिखा रहा हूं। तो देर ना करते हुए चलते हैं आज के वर्ड्स की तरफ। दोस्तों सबसे पहला वर्ड जो हमारे सामने आता है अ ब्रिज। अब ब्रिज है, इसको हम क्या कर लेते हैं, ब्रिज। और ब्रिज को आप जानते हैं कि ब्रिज क्या होता है, ब्रिज एक पुल होता है। तो आपका कोई रास्ता था, ऊपर ब्रिज बना दिया गया, वो शॉर्ट हो गया, तो ब्रिज से क्या हो गया, ब्रिज से रास्ता शॉर्ट हो गया, ऐसे याद रख लेना, पुल से रास्ता शॉर्ट हो गया तो ब्रिज बन गया, या फिर आप याद रख लेना छोटा पुल। तो इस तरह से भी आपको दिमाग में बैठ जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट वर्ड हमारा आता है एब्रोगेट। एब्रोगेट, अब इसको आप कैसे याद करें, एब्रो, ब्रो, ब्रो को माना हमने बुरा, और गेट मतलब बंद, तो बुराई का जो गेट है वो बंद कर दिया, एब्रोगेट बुरा गेट बंद कर दिया। कुल मिलाकर पहले बहुत सारी प्रथाएं होती थी, जैसे कि चाइल्ड मैरिज है, या फिर आपने देखा होगा कि जो विडो सेक्रीफाइस है, बहुत सारी बैड कस्टम्स थी, उनका क्या करना, एंड करना, to end a custom that is called abrogate. Abrogate बुरे गेट को बंद कर देना, कहने का मतलब बुरी प्रथा को खत्म कर देना, या फिर किसी कस्टम को खत्म कर देना, एब्रोगेट। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वर्ड हमारा आता है एब्सॉल्व। एब्सॉल्व क्या, आपका अपने दोस्त से झगड़ा हो गया, लेकिन कितने दिन दोस्ती दोस्ती में झगड़ा होगा, जैसे दो, दो चार दिन। अब आपने या आपके दोस्त ने क्या किया, माफ़ी मांग ली और दूसरे दोस्त ने माफ़ कर दिया, तो वही है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, तो क्या कर दिया, पार्डन कर दिया, ठीक है, क्षमा कर देना, एब्सॉल्व क्योंकि प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गई है। इस तरह से याद कर लेना, प्रॉब्लम सॉल्व होने पर माफ कर दिया। नेक्स्ट वर्ड आता है अघेस्ट। दोस्तों गेस्ट, गेस्ट में अगर जो हम इस ए को हटा दें और ओ लगा दें तो बन जाता है घोस्ट, और घोस्ट मतलब होता है भूत, और भूत को देखकर क्या लगेगा आपको, शॉक लगेगा, तो वही आपका मीनिंग आ जाता है सडन शॉक या वरी, ठीक है ना, that is called a ghost. Ghost को देखकर चिंता हो गई या फिर एक धक्का धक्का सा लगा, दैट इज अघेस्ट। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है, ध्यान रखना इसको, और मैं आपको बता रहा हूं कि as funny as we can, ये थोड़ा सा फनी वे है जो मैं आपको सिखा रहा हूं, लेकिन पर्पज है आना, चीज़ों को सीखना, क्योंकि जब आप एग्जाम में बैठे होंगे और एग्जाम में बैठे बैठे सपोज करो ये वर्ड आ जाता है आपके एग्जाम में बैकनेलियन, बैकनेलियन, बैक को हमने कर दिया बक, क्या कर दिया बक, और नेलियन नाली, तो एक व्यक्ति है बकते बकते कहाँ गिर गया, नाली में गिर गया, और बकते बकते नाली में कौन सा व्यक्ति गिर सकता है, जिसने शराब पी रखी हो, तो ड्रंकन हो गया, शराब पिए हुए, तो बैकनेलियन बकते हुए नाली में गिर गया। आपका अगर जो सपोज करो एग्जाम में आ जाता है बैकनेलियन तो एकदम स्ट्राइक होगा, अच्छा सर ने बताया था बकते हुए नाली में गिर गया, और कौन गिरा, शराबी गिरा। तो इस तरह से आप इसको दिमाग में बिठा लेंगे। दोस्तों फिर नेक्स्ट वर्ड आता है बामी। अब इसको बाम से आप तोड़िए, बाम आपने सुना होगा झंडू बाम, झंडू बाम, पीड़ा हारी बाम, तो वही सिचुएशन है, पीड़ा हारी बाम मतलब तो जब पीड़ा हारी है तो उससे क्या मिलेगा, सुखद अनुभूति होगी, प्लेजेंट वार्म मिलेगी। बाम गर्म तो लगता है लेकिन वो क्या देता है, सुखद अनुभव देता है, कहने का मतलब हमारे दर्द को राहत देता है, तो प्लेजेंट वार्म उसको बोलेंगे। बामी मतलब बाम से तोड़ लेना, प्लेजेंट वार्म।
इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आता है बेयर फेस। बेयर, बेयर का मीनिंग आप जानते हैं, बेयर का मतलब होता है न्यूड, मतलब आउट ऑफ क्लॉथ, जिसने कपड़े ना पहने हो। और जिसने कपड़े ना पहने हो, एक तो होता है वो फिजिकली नेक्ड, लेकिन एक ऐसा व्यक्ति जिसका चेहरे से ही वो बेयर हो तो वो व्यक्ति कैसा है, वो शेमलेस है, वो नालायक टाइप का व्यक्ति है, वो शेमलेस है, उसको शर्म नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड आता है दोस्तों कैकोफोनी। अब इसको आपने कैसे तोड़ा, फोनी को आपने तोड़ा फोन से। आपको फोन आता है, फोन पर एक अजीब अजीब सी साउंड एक व्यक्ति निकाल रहा है, कैको कैको कर रहा है, और वो साउंड क्या आपको अच्छी लगेगी? नहीं लगेगी ना। तो आपका मीनिंग भी यही आ जाता है अनप्लेजेंट साउंड, एक ऐसी साउंड जो अनप्लेजेंट है, दैट इज कैकोफोनी। इसके बाद दोस्तों आता है कार्डिनल। कार्डिनल इसको आप कैसे तोड़ेंगे, डी और नल, दीदी का नल, दीदी का नल है, आपके पड़ोस में कोई दीदी है और उनके यहाँ पर एक नल है और वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप उससे पानी वगैरह लेकर आते रहते हैं इमरजेंसी में। तो ऐसी सिचुएशन में दीदी का नल कैसा है, इंपॉर्टेंट है, आप याद रख लेना दीदी का नल इंपॉर्टेंट है, कार्डिनल। तो इस तरह से आपको मीनिंग दिमाग में बैठ जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट वर्ड हमारा आता है and the last word is charismatic. Charismatic, अब चेरिस को हमने तोड़ दिया चेरी से। चेरी जो होती है खाने में तो अच्छी होती ही होती हैं और देखने में भी दोस्तों बहुत अच्छी लगती हैं, यानी कि अट्रैक्टिव लगती हैं, तो मीनिंग भी आ गया अट्रैक्टिव। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे टॉप टेन वर्ड्स। उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। अगर दोस्तों आपको मेरी ये ट्रिकी जो वर्ड पार की जो सीरीज़ है हंड्रेड वर्ड्स की मैं चला रहा हूँ, ये आपको अच्छी लग रही हो और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। Thank you very much. Yours Dr.Sachin Goswami.